हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका अपना दोस्त सत्येंद्र चौधरी। आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, फॉर्मेशन ऑफ hydroxyl radical. ये टॉपिक कितना इम्पोर्टेंट है आप सभी को पता है। अगर आप लोगों ने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखे होंगे तो आपको लगेगा कि हर पेपर में इस पर एक क्वेश्चन आपको घुमा फिरा के ज़रूर मिलता है। दोस्तों, बड़े ध्यान से आपने सारे डाटा को देख के याद करना है। सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करना चाहूँगा कि hydroxyl radical बनता कैसे है। hydroxyl radical के फॉर्मेशन में एटॉमिक ऑक्सीजन जो है वो वाटर के साथ में रिएक्ट करता है और hydroxyl radical बना देता है। एटॉमिक ऑक्सीजन वाटर के साथ में रिएक्ट करेगा और hydroxyl radical बना देगा। ये बहुत ही रिएक्टिव रेडिकल है और इसकी कंसंट्रेशन जो है वो बहुत कम है एटमॉस्फेयर में, इसीलिए इसे डिटेक्ट करने में बड़ी डिफ़िकल्टी होती है। बट ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है एटमॉस्फेयर से पोलूटेंट को रिमूव करने में। जैसे कि मैंने बताया कि ये बहुत रिएक्टिव होता है, ये बहुत सारे कंपाउंड्स के साथ में रिएक्ट कर देता है। तो फॉर एग्जांपल सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा इसकी reaction with NO2। Hydroxyl radical NO2 के साथ में रिएक्ट करता है और नाइट्रिक एसिड बना देता है। इसके बाद में दूसरा रिएक्शन इसका CO के साथ में, hydroxyl radical CO के साथ में रिएक्ट करता है और CO2 बना देता है। इस टाइप से देखें तो hydroxyl radical ने CO के साथ में रिएक्ट करके CO2 बना दिया, यानी कि CO को एटमॉस्फेयर से रिमूव कर दिया, NO2 को एटमॉस्फेयर से रिमूव कर दिया। इसीलिए इसको क्या कहते हैं, डिटर्जेंट बोलते हैं, ठीक है। एटमॉस्फेरिक डिटर्जेंट, atmospheric scavenger, इस टाइप के टर्म्स जो हैं वो hydroxyl radical के लिए यूज़ किए जाते हैं। इसके अलावा hydroxyl radical जो है वो VOCs के साथ भी रिएक्ट करता है और उनको ऑक्सीडाइज कर देता है। जैसे मैंने बताया कि इसका जो मेन रोल है वो है कि ये एटमॉस्फेयर से एटमॉस्फेरिक पोलूटेंट को रिमूव करने में हेल्प करता है। आपको ज़्यादातर क्वेश्चन जो हैं वो बिल्कुल सिंपल से इस पे मिलते हैं, बट हमें एक्चुअल में पता नहीं चलता। जैसे कि CO है, कोई पूछे कि एटमॉस्फेयर में CO का सिंक क्या है या कौन सा रेडिकल CO को रिमूव करेगा, ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। NO2 आपको का कौन रिमूव करता है, चार ऑप्शन आपको दे दिए जाएंगे, या hydroxyl radical के फॉर्मेशन में कौन हेल्प करता है। अब आपको जैसे वाटर है, वाटर हमारे दिमाग में आता ही नहीं उस टाइम पे, बिकॉज हमें ये बिल्कुल सिंपल सा एक कंपाउंड लगता है, लगता है कि ये कैसे हेल्प कर सकता है। तो आपने बड़े ध्यान से इनको देखना है, चीज़ों को लिखना है और लिख के याद कर लेना है। बेसिकली जैसे मैंने बार बार ये कह रहा हूँ कि ये नेचुरल रिमूवल करता है पोलूटेंट का, इसीलिए इसको हम एटमॉस्फेरिक डिटर्जेंट, atmospheric scavenger बोलते हैं। और ज़्यादातर इसकी जो रिएक्शन है वो पोल्यूशन को, पोलूटेंट को एटमॉस्फेयर से रिमूव ही करती है। तो दोस्तों जहाँ तक मुझे लगता है कि ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है आपको इस टॉपिक पे या मेरे किसी भी लेक्चर पे, किसी भी वीडियो पे, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, डेफिनेटली उस पे हम डिस्कशन करेंगे। दोस्तों सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मेरी बेस्ट विशेज़ आपके साथ में है। God bless you, thank you.